अर्जुन ने पूछा, हे मधु सूदन, आब सनियासत और तियाग के तत्योप्रत्तक जानने की इच्छा करता हूँ शिरी भगवाने कहा कामनावाले करमों के तियाग को ग्यानी लोग सनियास मानते हैं और विवेकीपूरुषफलों के तियाग को तियाग कहते हैं कोई कोई पंडित दोश युक्त जानकर हमें करम को त्याग न उचित समझते हैं कुछ लोग यग्यदान और तप आदी करमों के ना छोड़ने को त्याग बताते हैं यह भारत त्याग के विशे में हमारा निश्च जो है बह सुनो त्याग तीन पर कार के हैं यग्यदान और तप आदी करम त्यागने नहीं चाहिए बेवश्य करने योग्य हैं क्योंकि यह तीनों ग्यानियों को पुवित्र करता है यह सब करम आसकती और फॉल को त्याग करने चाहिए मेरा निश्च मत यही है जो उत्तम है अपने नियमित कर्मों का त्याग उचित नहीं है यदि मौवश ऐसा किया जाए तो तामस त्याग है कर्म दुख प्रद है ये विचार करके और श्रीर के कलेश के वे से जो त्याग कहलता है उसे त्याग का फल नहीं मिलता ये राजस त्याग कहलता है हे अरजुन अपना कर्म अवश्य करने योग्य है फल तथा आसकती को त्याकर जो किया जाता है बै कर्म और सात्विक है जो दुख दायक कर्म से दुएश नहीं करता और सुख दायक कर्म से प्रिति नहीं करता बै त्यागी सत्य शील और बुद्धि मान बिक्ति मुक्ति के य देदारी सुम्पूरन कर्मों का त्याग नहीं कर सकता कर्मफल त्याग कर कर्म करने वाला त्यागी है कर्मफल तीन परकार के अनिष्ट और मित्तर जो त्याग नहीं करते उनको ये मरने के पीछे मिलते हैं योगियों को कभी नहीं मिलते शरीरवाणी और मन से भला या बुर जो काम अरम किया जाता है उसके पांच कारण है ऐसे होने पर जो केवल आतमा को ही करता जानता है बैद दुरमती कुछ नहीं जानता जिसको ये हंकार नहीं है कि मैं करता हूं और जिसकी बुद्धी करमों से लिपत नहीं है बे मनुश्य प्राणियों को मार कर भी उनको नहीं मारता और उनमें नहीं मारता ग्यान के और ग्याता ये तीनों ही कर्म के साधन है संख्य शास्तर में ग्यान कर्म और करता से सात्वी गुनों के बेद तीन परकार के हैं इनको भी सुनो जो सब भिन भिन प्राणियों में की अविनाशी अविवक्त सता को देखता है बै ग्यान सात्वी कहलता है जिस ग्यान से प्राणियों में नाना परकार की सताएं दिखाई देती है उनको राजन ग्यान जानो ऐसा ग्यान जिसमें बिना कारण और सात्त जाने एक ही कारे में लगा रहे, अलप और तामस है, फल की इच्छा ना करके जो कर्म नित्य किया जाता है, सात्विक है, जो फल की इच्छा और अंकार से बड़े यतन से किया जाता है, बै कर्म राजस है, जो कर्म परिणाम और धन का खर्च और दूसरे की पीड़ा और अप मुक्त फल का चुक लोभी इंसक आव पवितर हर्श शोक से युक्त राजस करता कहलाता है चंचल चित वाला नीच मुर्ख दूसरों की बुराई करने वाला आलसी बिवादी और दिरिक सूतरी और तामस करता कहलाता है हे धनजे गुणों की तरह बुद्धी और धेरे केवी तीन वेदे उनको विस्तार से कहता हूं सुनो बुद्धी प्रवीरिति करतबी और व्यम आवय का बंदन और मौक्ष को जो जानता है बैसात्वी की है हे पार्थ जिसे धर्म और अधर्म करतबे और अधर्म थीक निश् जिस धृति के दोरा बन प्राण और इंदियों की क्रिया ठीक चलती है बैसात्विकी है यह पार्त जो परसंग से फल की इच्छा वाला है जो धरम काम और और अर्थ को धारन करता है उसकी धृति राजसी है यह पार्त जिस धृति से मुर्क जन निद्रा बेशोक बिशाद औ और अंत के अमरित के समान होता है जो सुख आरंभ में अमरित और तुल्य और अंत में विश्य सद्रिश विश्यों और इंद्रियों के स्योके से होता है उसे राजस कहते हैं जो सुख आदी और अंत दोनों में मुनुश्य को में फंसाता है जो नीद आलत से तथा परमाद क इसे उत्पन होता है बही तामस है प्रक्रति के इन तीनों प्रमाद तीनों गुनों से अलग कोई बस्तू आकाश पताल देवलोक में नहीं है हे परम तप ब्रामन क्षत्री वैश्य और शोद्रों के करम सभाविक गुनों में बंटे हुए है सम तप और पवितरता क्षमा नमरता ग्यान अनुभव और परलोक में शर्दा ये ब्रामन के सभाविक सिद्ध करम है बादरीते जिस्वी धारे वत्यतुराई युद्ध में स्थित्ता दारता और प्रभुक ये क्षत्रियों के सभाविक करम है खेती गोरक्षा बैपार बैशियों के सभाविक करम है तीनों वर्नों की सेवा शुद्र के सभाविक करम है जो लोग अपने अपने प्रवितियों के उनसार करम करते हैं उनको सिद्धी प्रावत होती है अब बैस उनो जिसमें सब प्राणियों की प्रवर्टी हुई है जिसने समूचे जगत का विस्तार किया उस इश्वर की अपनी करमों के द्वारा अराधना करके मुनश्य सिद्धी को पाता है हे पाता को पाता है दूसरे उत्तम से अपना धर्म ही श्रेष्ट है सबाविक करम से पाप नहीं मिलगता है कांते दोश्युक्त भी सबाविक धर्म का त्याग न करे सरवत्र आशक्ति को छोड़ने बाला आतमा को जीतने बाला इच्छा रहीत मुनश्य सन्यास के दौरा अरम निविती पाकर सिद्धी को पाता है हे उजन इस व्रगार का पुरुष सिद्धी को पाता है मैं फिर भी किस तरह ब्रह्मा को पराप्त करते हैं सो मुझसे सुनो यही इस कान का ग्यानका पर निश्टा है शुद्भुद्धी से मुक्त होकर धृति दौरा मन को वश में लाकर शबदादी विश्यों को छोड़कर रागद्वेश से रहित एकांत में रहने वाला मिता हारी बानी और मन को जीतने वाला नित्य ध्यान युक्त और वैराग्यवान अंकार बल काम करोध वो परिग्रे छोड़कर ममताहीन और शांत मनुश्य ब्रमा भाव के योग्य होता है ब्रमा को प्राप्त हुआ पुर्श मन प्रसंचित होकर शोक वो विलाशा को नहीं करता और जी मातर में समदर्शी होकर मुझे में परमभक्ती पाता है इस प्रकार ग्यानी मुझमें करता है सावधानी से अपना मन मुझ में स्तिर कर और सब कर्मों को मुझ में ही अरपन कर बद्धी योग के आश्रे से निरंतर अपने चित को मुझ में लगा दो मेरे मैं चित लगा कर मेरी क्रिपा से तुम सभी दुर्गम कष्टों से तर जाओगे यदि अंकार से मेरी बात सुनोगे तो नश्ट हो जाओगे यदि अंकार आश्रे लेकर युद्ध नहीं करूँगा ऐसा मानते हो तो तुमारे निश्चे ही जूटा है क्योंकि सबाव तुम्हें युद्ध म स्तिर ईश्वर उनको माया से इस परकार भरमा रहा है मानो ये सब यंतर पर चड़े हैं हे बारत सब बावों से उसी परकार की क्रिपा परम शांती और मुक्ति को पाओगे ये गूड ग्यान मैंने तुम्हें कहा है इसे भली बांती विचार कर जैसा चाहते हो बैसा करो सब सबसे गूड बचन है को सुनो और सुनो क्योंकि तुम मेरे परम मित्र हो इसे तुमारे हित कहीं कहूंगा मेरे मैं मन लगाओ और मेरे मैं भक्त हो मेरा यग्या करो मुझे ही निरमा स्कार करो इस परकार मुझे पाओगे ये मैं सत्य परतिग्या करता हूं क्योंकि तुम मे मेरे मित्र हो, सब धर्मा को छोड़कर केवल मेरी शर्म में आओ, मैं तुम्हे सब पापों से छुड़ा दूँगा, सोच न करो, ये मेरा रहस्य है, ऐसे पुर्ष से जो मेरे तप ना करता हो, मेरा भक्त ना हो, सेवक ना हो, मेरा निंदक ना हो, कभी नहीं कहना चाहिए, ज से बढ़कर मुझे कोई भी प्यारा भी नहीं होगा, हमारे इस धर्म समवाद को जो पड़ेगा, मैं समझों कि उसने ग्यान यग्य में मेरी पूजा की है, और शर्दावन पुरुष दोश ढूंडे बिना इसको सुनेगा, बैभी मुक्त होकर पुन्य आतमों को मिलने वाल आपकी क्रिपा से मेरा मो नश्ट हो गया है, और समर्थी प्राबत हूँ, यदि संदे अब मैं आपकी आग्या में स्तित हूँ, और जैसा आपने कहा बैसा ही करूँगा, संजे बोला हे राजन, मैंने ब्याज जी की क्रिपा से साक्षात योगेश्वर शिर्किशन के मुक् मेरी ऐसी धाना है कि जहां योगेश्वर शिर्किशन है, जहां पारत जैसे धुनिजदारी है, और वही राजलक्षमी, बिजे ऐश्वर और अटल निती, अटी दिलती है, अठारवे अध्याई का मात्न में, शिर्किश्वर जी बोले हे लक्षमी, अब अठारवे अध्या और इंदर से सब देवताओं के सामने कहा, तो उठी इसको बैठने दे, ये सुनकर इंदर सेहन न कर सके, तेजस्वी को आसन पर बठा दिया, इंदर ने अपने गुरु बरस्पती जी से पूछा, गुरु जी आपत तरिकाल दर्शी हो, देखो इसने कौन सा पुन्य किया ह जिस पर इंदरासन का अधिकारी हुआ, मेरे जाने तो इसने तीरत बरत या दान तो कोई नहीं किया, ये सब बाते ब्रिस्पती जी ने भगवान से कही, प्रभु ने ब्रिस्पती जी से कहा, इसके मन मैं भोगों की वासना थी, परंतु ये गीता के अठारवे ध्याय का न मुक्ती को पहुंचा दो, तुम सो, तुम जाकर भोगों की समगरी कठी कर दो, तब इंदर और सब देवता आयो, आकर इंदर ने सब भोगों की बस्तूँ एकतर कर दी, और कहा, तुम इंदर लोग के सुखों को भोगो, के काल इंदर पूरी सुख भोगों कर वे फिर शिर नाइन जी कहते हैं हे लक्षमी ऐसा अठारमे ध्याय का मात्त में है गंगा गीता का गायतरी का युग मैं ये तीनों मुक्ति के परदाता हैं ऐसा निश्चित ही जानो गीता सार क्यों बेर्थ में चिंता करते हो किस से बेर्थ में डरते हो कौन तुमें मार सकता है आतमा ना पैदा होती है ना मरती है जो हुआ बै अच्छा हुआ जो हो रहा है वो अच्छा होगा जो होगा वो भी अच्छा होगा तुम भूत का और पश्टाब ना करो विश्य क चल रहा है, तुम्हारा क्या गया, जो तुम रोते हो, तुम क्या लाए थे, जो तुमने क्या पैदा किया था, जो नाश हो गया, ना तुम लेकर आए थे, जो कुछ लिया, यही से लिया, जो दिया, यही पर दिया, जो लिया, इसी भगवान से लिया, और जो दिया, इसी मृत्यू समझते हो वही तो जीवन है बस ये परसंता है तुम्हार दुखों का कारण है परिवरतन संसार का नियम मैं तुम दरिद्र हो जाते हो मेरा तेरा चोटा बड़ा अपना प्राया मन से मिटा दो विचार से हटा दो फिर सब तुम्हारा है तुम सब के हो ना ये श्री बगवान के अर्पित करो यही सबसे उत्तम सारा है जो इसके सारे को जानता है बैचिंता शोक सरवदा से मुक्त है जो कुछ भी करता है उसे भगवान को अरपन करता है इसी से तू सदा जिवन मुक्त का अनंद अर्भव करेगा ओम जै श्री कृष्ण हरे प्रभु जै श्री कृष्ण हरे बगतन के दुख तारे पल बल में दूर करे ओम जै शिरी कृष्ण नहरे पर्मानंद मुरारी मोहन गिरवरधारी जे रसर बिहारी जै जै गिरधारी करकंचन कटी कंकन शुति कंडल बाला मोर मुकट पीतांबर सोहे बनमाला दीन सुदामा तारे दृद्र दुख तारे गज के फंद फुड़ावे बवसागर तारे हिरने कश्च संहारे नहरहारी दूप धरे बाहनते प्रभु प्रक्टे जन के बीच पड़े केशी केश बिदारे नरकुवेर तारे दामोदर शवी सुंदर बगतन रखवारे काली ना चान करते नागर मन मोहे राज्य विवीशन तापे सीता शो कहरे दृपती सुतापती राखी करना लाज वरे जैशिर रादे जैशिर रादे